सौरब के पास ही चलते हैं, सौरब पटना में क्या चल रहा है? एक तरफ हम देख रहे हैं, लेंड फोर जॉब मामले में आज लालू परिवार की पेशी है, एक ही गाड़ी में निकल भी चुके हैं कोर्ट के लिए, लेकिन दूसरी तरफ जो बिहार की सियासत को लेकर बारात तारीक बहुमत का जो खेला शुरू हुआ है, बहुमत साबित करने से पहले, क्योंकि इससे पहले तो महागडबंधन की तरफ से विधायकों की खेरेबंदी की चा रही है, कॉंक्रिस की तरफ से खबरे आ रही थी, 16 विधायक खेदरबाद धेशती हैं, लेकिन अब यही ड यहाँ बीजेपी जेडियो को सताने लगा है, यहाँ पर भी खेरे बंदे की कोशिश हो रही है, बीजेपी ने भी 10-11 फरवरी को अपने विधायकों को बोध गया बुलाया है, अब क्या इसके पीछे बजा हो, ट्रेनिंग वगएरा, यह सब बाते सामने आ जरूर रही है, लेकिन यह खेला करने कौन बाला है, यह सबसे बड़ा सवाल यहाँ जो गया है, बिहार के लिए, निशीत तोर पर 12 फरवरी को जो विश्वास मत हासिल करने वाली है, नितिस कुमार की सरकार, उस पर अभी भी संचे बनी हुई है, कारण पहले ऐसा कहा जा रहा था, कि करिब 17-18 ऐसे जदियू के बिधायक हैं, जो अपने नीता के संपर्क में नहीं है, उन्होंने अपना म एक साथ है, तो निशीत तोर पर अब बीजेपी और जदियू के तरफ से भी अपने विधायकों को एक जूट करने की जो कबायत है, वह शुरू हो गई है, कल यानि दस फरवरी को बीजेपी ने अपने तमाम विधायकों को गया बुलाया है, और कहा है कि आप दो दिन तक गया में ही रहेंगे, यानि 10 और 11 फरवरी को बीजेपी के तमाम जो बिधायक हैं वो गया में रहेंगे, हलाकि परसीचन सिवीर का नाम दिया गया है, और ये कहा गया है कि लोग सभा चुनाव से पहले सभी बिधायकों को परसीचन दिया जाएगा, और तैयारी को लेकर 10 फरवरी को गया बुलाया गया है और ये 12 फरवरी को यानि बीजेपी के जो तमाम 78 बिधायक है ये 12 फरवरी को सीधा गया से बिधान सभा पहुँचेंगे और जहां पर विश्वास मत हासिल करना है अंडिये की सरकार को दूसरी तरफ अगर जदियू की बात करें तो जदियू ने 11 फरवरी को बिधान मंडल की बैठक बुलाई है बीजय चोधरी के घर पे या बैठक साम में 5 वजे बुलाई गई है क्योंकि एक दिन पहले यानि विश्वास मत के एक दिन पहले जदियू यह देखना चाहती है कि हमारे बिधायक एक जूट है एक साथ है और निशित तोर पर 11 को साम 5 वजे ही पता चल जाएगा कि क्या सच में जदियू का कोई बिधायक आउट अफ नेटवर्क है या आउट अफ रीच है लेकिन दूसरी तरफ अगर कॉंग्रेस की बात करें तो कॉंग्रेस ने पहले ही यानि तीन दिन पहले ही कॉंग्रेस ने अपने 16 बिधायकों को हैदराबाद भेज दिया है और सारे बिधायकों को यह निर्देश दिया गया है कि वो विस्वास मत से एक दिन पहले वो पतना आएंगे और विस्वास मत में सामील होंगे तो निशित तोर पर तोर जोर की ज कई नेताओं ने कहा है कि बारह को जो भी होगा बरा होगा और परदा अभी मत उठाइए बारह को आप लोगों को पता चल जाएगा तो निश्ची तोर पर तमाम जो विधायक है और जो पॉलिटिकल पार्टी है वह तोड़ जोर की राजनीती में लग चुकी है कल जिस तरीके से सरवन कुमार ने आरोप लगाया था कि हमारे विधायकों के पास बरे बरे ठीकेदार पहुच रहे हैं उनको बड़ा परलोभन दे रहे हैं लेकिन हमारे विधायक तूटने वाले नहीं हैं हमारे विधायक एक साथ है और जब ठीकेदार वापस चले जाते है परलोबन देकर तो हमारे विधायक ही हमें सूचना देते हैं जानकारी देते हैं कि यह हमारे पास आये थे और ऐसे इसे परलोबन दे रहे थे दूसरी तरफ अगर आरजेडी के विधायकों की बात करें तो उनका कहना है कि जो सरकारी बड़े बड़े ऑफिसर हैं वो मुझे फोन करके कह रहा है कि आप नितीश कुमार के पाटी में सामिल हो जाईए आप नितीश कुमार के तरफ चले जाईए तो नीशी तर पर चारो तरफ से जो घेरा बंदी है वह सुरू हो गई है ऐसे में सबसे बरी चुनाती सभी पाटी ओ के लिए है चाहे नितीश कुमार हो बी लेडी हो या फिर कॉंग्रे चुनाते ही आपर सभी के लिए है